श्री आदिनाथ दिगंबर जैन गुणोदे अतिशे तीर थिक्षेत्र गुलगाव केकडी का इतिहास बहुत ही गौरवशाली है ये भारत का एक मात्र ऐसा तीर थिक्षेत्र है जहाँ पर दो बार भूगर्भ से प्रतिमाई निकली और दोनों ही बार मिती फागुन सुधी अश्टमी को निकली इन प्रतिमाओं की प्रतिष्ठा भी सन 1210 में मिती फागुन सुधी अश्टमी को ही हुई है ये तिथी भगवान की प्रशस्ती परंकित है। गर्भ से प्राप्त इन अतिप्राचीन और अतिश्यकारी प्रतिमाओं को यह स्थापित किया। और 24 जून 2016 को पुनह संपून समवशरन को नवीन क्षेत्र पर हजारों लोगों की साक्षी में नवीन संत शिला के हौल में वेदी बनाकर पिराजमान किया गया। वर्तमान में भी क्षेत्र पर निर्मान कार्य जारी है। वं भगवान के मंगलकारी दैशन कर मरवांचित फल प्राप्त करें। वर्तमान के मंगलकारी जारी है। वर्तमान कारें। हो आरहते भग्ते शरीमेते ओम ररेमग्रामम आपकूंड़य कंड़यं कंड़य जहीं आगे था ट op च आपुं पाच आपै नो student ऑन सम जंवीम हम सम जंबंद्डविया सा मिशिम शूम शें शुम शुम साश्विम्रा एंज द्र stellवं द्रावाई नमो अरहते भगवते स्री मधर्था थांठा अस्माकम गुळो दैं अतिसाइ तीर्चेत्र शंपरक्षंतिस्रोमनी आचयार गुर्वर विद्यासागर मुनी इंद्रा सशंग नर्यापक मनी पंगव स्री शुधा सागर्जी महरा सशंगारो ग्यार्थम गुळो सब्सक्राइब सब्सक्राइब असोग जी अंकुर जी अंसुल जी गर्ग परिवार जूनिया वाले अंकुर जी के सीए बनने के उपलक्ष में शच्टी स्री कैलास्चन जी आशुतोज जी शंदेश जी संस्कृती जी शेंगल परिवार कालेडा वाले सश्टी स्री सिखर्चन जी शुशील जी अमित जी भाविक जी सिंगल प्रिवार उनियारा वाले अमित जी की प्रिक्छा में शुफलता है तू सश्टी स्री सचन कुमार जी संजय जी उक्जिय अभीची पांडय के गड़ी प्रसनी जी खुशुम्ची पलकी जी पुलकी जी प्रिया ची अंदर वाले रचिनी जी तर्नुन ची अनुड़ाग जी गालार वेंजी एंकोट जी पात्ने उम्बै स्रीमान लादूला जी तारा प्रदीब जी प्रदीब जी प्रदीब जी वाद बानी वेचल बंबई प्रिबेंड सी मेना सी ती पाली शी नमुकार ची मितल गड़ी चैपर वाले हैश्टी स्री ओम प्रकासी विनोची मनोची नकुझी सेमची मितल केगड़ी ताराचनेटी गमची मोनोची हर्जची पुन जी केगड़ी हैश्टी स्री महाबीर पुसाची सिनमती कैलास देवीची भवनची मेना सी राखेसी प्रिती गोटा बढ़ला वाले सश्टी स्री नरेंदे जी सुधेसराने जी पिविंची अभिसेक जी संगीता जी रिद्धी सिद्धी जी भैवा आचल शौमेत दुर्गापरा पश्ची मंगल सश्टी स्री शुरेश जी मैना जी अंके जी प्रिती जी आनन जी उने अरक एगड़ी अरण कमार जी रिर्णा जी रिसब जी जी जैन गाडर माला श्वास्त लाबे तु सश्टी स्री राकेश कमार जी सोना जी संकी जी बंबय मुलाइक मंद्र आती शीगर निर्माण हे तु शेष्टी स्री मती स्रीमा जैन वाईपाप अभिसेग जैन को टामनों कामना पोने तू शेश्टी स्री प्रेंका जी पुत्री स्री शंतोस कुमार जी मदुवाला जी प्रेंका जी जैन प्रथम नुक्ति के उपलक्ष में धुन्दरी वाले केगडी शेश्टी स्री मती कुमकुम जैन राजकुमार जैन तमन्ना जैन रौनक जैन घरगरस्ती कराना इस्टोर भेंडवाले शेश्टी स्री लालचन जी जैप्रकास जी अजय कुमार जी अरपित कुमार जी भब जी भाल परिवार केकडी वाले थेश्टी स्रीमान महाविरुपसाद जी मुन्नी देवी सुनील जी अनेल जी इंदू देवी संजय जी निसाद जी गितेसी पार्सिक चारवी चैन मित्तल परिवार केकडी वाले चैन समाज केकडी उपस्टी भब जनारं सीस्तों तूष्टी रस्तों पुष्टी रस्तों तूष्टी रस्तों कालया मस्तु स्वाहा गहती करम चाहिंक राइजर वै असमाज कम समस्तेसांती हार करता रहा औहोपास्तित बभब जनानां व्याधिम घेनंतो व्याधिम घेनंतो व्याधिम घेनंतो स्रीजिन अभीषिक पूजन प्रशादत असमा कम शेवकानं सर्वदोस रोग सोग भए पीड़ाव नासरां बवबतो ओम नमो अरहते भगवते प्रिक्चीना से सुदोस कलम साय दिभ इनार हंसा नामाश मसारु उफ चूरों मुम सरुप थुष्टिन lên कुलों मुम्हार्ब भूस्टिन 0 Haum यह तो आदीना दें भगेवान врोगर केशचे ओन mathematics मेरे आदी जेने स्परमाहाने फाल गुन सुद्याश्ट में थी प्यारी समुसरेण जब प्रगट हुआ अधने हुए हैं वे सभी जन जिसने प्रभु का दरस किया है से गाओं की पावन भूमी जिसे भूमी से निकले भगवान है उगर वह से प्रटी जिन प्रतीमा मेरे आदी जेने श्वरमाहाने है एक बेले आया जिने मंदरे आदी प्रभु को नमन किया मातीन प्रतीक छेना देकर प्रभु की प्रभु चरण में धोक दिया मानुभाओं ये गुणोदे थी से थी से तर अजमे कोटा मेन हायों के उपर गुलगाउं काम में बन रहा है जहां भुगरप से जिन पतिमाएं निगली है और निलिया पक संद जगत मुझे मुझे मुणी पंगो की असरवास सेंड़ इस सेतर का भवेती निर्मान हो रहा है यहां भवेचोवीसी और भवें मुर्लाइं मंदर का पासांट से निमित हो रहा है यहां ध्रम साला हैं और बोजन साला का निर्मान हो चुका है आने वाले यात्रियों की सुमुच त्वेस्ता यहां पे रखी गई है मानुभाओं गुनोजे तीस सेते में तिस रखसक और असीम कारीन भक्तामरी की योजना ही चल रही है मानां मंदर विधान कारान के परहत हैं आप यहां आईए और यहां परसा परीम किरावन करिये जैजनेंद कर दो